नमस्कार, dblive में breaking news लेकर हाजिर हूं मैं राजीव। तो दोस्तों, रात का वक्त है, लेकिन उधर अमेरिका में जो राहुल गांधी अपनी यात्रा पर हैं, छह दिवसीय यात्रा पर राहुल गांधी अमेरिका पहुंचे हुए हैं और इसी क्रम में आज अमेरिका का तीसरा दिन, राहुल गांधी के दौरे का तीसरा दिन अमेरिका में, और जहां आज राहुल गांधी ने खुलकर अपनी बात रखी है, और वो भी कहां, तो वो ऐतिहासिक प्रेस क्लब में, Washington DC के ऐतिहासिक प्रेस क्लब में राहुल गांधी ने आज खुलकर मीडिया के सवालों का जवाब दिया और न सिर्फ जवाब दिया बल्कि बहुत सारे सवाल जो हैं वो खड़े भी होते हैं उनकी बातों से। राहुल गांधी ने सीधा-सीधा हमला किया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर और उनके सरकार पर। उन्होंने कहा है, यहाँ तक कि अनुमान जता दिया राहुल गांधी ने कि 2024 में ये उम्मीद है, ये संभावना है कि मोदी सरकार वापस ना आए। इसके कई कारण भी बताए राहुल गांधी ने। राहुल गांधी देश में बढ़ती हुई महंगाई और बेरोजगारी को सबसे बड़ा मुद्दा माना है और कर्नाटक में जो कांग्रेस को जीत मिली है उसमें महंगाई और बेरोजगारी मुद्दा बहुत बड़ा मुद्दा सामने खुलकर आया और ये मुद्दा बहुत ज़्यादा घातक होने जा रहा है आने वाली सरकार, आने वाले चुनाव के लिए और मोदी सरकार के लिए। लेकिन इसके अलावा भारत के पड़ोसी राष्ट्रों के बारे में भी सवाल पूछे गए, जिसमें चीन के साथ संबंध, जिसमें बांग्लादेश के साथ संबंध, जिसमें पाकिस्तान के साथ संबंध, इस पर भी राहुल गांधी ने खुलकर अपनी बात रखी। राहुल गांधी ने अल्पसंख्यकों के बारे में यहाँ पर हिंदुस्तान में जो कुछ हो रहा है उस पर भी अपनी बात रखी। बोलने की आज़ादी, धार्मिक स्वतंत्रता, इन तमाम मसलों पर भी राहुल गांधी से सवाल पूछे गए। राहुल गांधी ने एक एक सवाल का खुलकर जवाब दिया। इसके अलावा राहुल गांधी से ये भी पूछा गया कि आपको सज़ा मिली है, तो राहुल गांधी ने कहा कि हाँ, शायद मैं पहला ऐसा सांसद हूँ या इस आज़ाद भारत का 1947 के बाद से ये पहला मैं ऐसा इंसान हूँ जिसे एक केस के तहत मैक्सिमम सज़ा मिली है, वो भी मैं वो इंसान हूँ जिसे आज तक इसके अलावा कोई सज़ा नहीं मिली थी। तो राहुल बार-बार ये बात भी कह रहे हैं हर मंच से और खासकर अमेरिका के मंच से। अमेरिका में राहुल गांधी ने अपने एक पैगाम को, एक मैसेज को सबके बीच पहुंचा दिया है और खासकर ये बात पहुंचाने में वो कामयाब नज़र आ रहे हैं कि भारत में जो बोलने की आज़ादी या जो राहुल गांधी इससे पहले लंदन में जो बोल के आए थे, कैम्ब्रिज में जो बोल के आए थे कि बोलने नहीं दिया जाता है, माइक को बंद कर लिया कर दिया जाता है, ये सारी चीज़ें अब वहाँ एक्सपोज कर रहे हैं राहुल गांधी। अभी कल ही आपने सुना होगा कि राहुल गांधी ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सामने अगर भगवान भी आ जाएं तो भगवान को भी वो ब्रह्मांड के बारे में बता देंगे। तो ये सारी बातें कहीं ना कहीं राहुल गांधी यहाँ लोगों के बीच एस्टेब्लिश कर रहे हैं और आज इस प्रेस क्लब में जो बातें हो रही थी, जो सवाल पूछे जा रहे थे, तो बहुत साफ गोई के साथ राहुल गांधी ने अपनी बातें रखी हैं। आपको बता दूं कि ये एक ऐसा ऐतिहासिक प्रेस क्लब है जहां भारत के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू, इंदिरा गांधी, राजीव गांधी, पीवी नरसिम्हा राव, ये चार चार प्रधानमंत्रियों ने अपनी बातें रखी हैं। ऐतिहासिक भाषण आज की तारीख में अगर आप देखेंगे तो सोशल मीडिया पर प्रधा-, पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू का खूब तैर रहा है, खूब घूम रहा है। लेकिन अब राहुल गांधी उसी प्रेस क्लब में अपनी बात रख करके आ रहे हैं और लेकिन आज की तारीख में राहुल गांधी एक सामान्य नागरिक हैं, न वो सांसद हैं, न प्रधानमंत्री हैं, न कोई मंत्री हैं। तो एक सवाल ये भी उठ रहा है कि क्या आने वाले समय में राहुल गांधी प्रधानमंत्री बनेंगे, क्योंकि प्रधानमंत्रियों की लाइन लगी हुई है वहां पे, जिन लोगों ने हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री की बात कर रहा हूं। लेकिन इसके अलावा राहुल गांधी सीधी सीधी बात और एक सीधी भविष्यवाणी कहें तो 2024 की कर रहे हैं और जिसमें भारत के मूल मुद्दों की बात कर रहे हैं, महंगाई की, बेरोजगारी की, अल्पसंख्यकों के ऊपर अत्याचार की, ये तमाम मसले राहुल गांधी यहाँ उठाते हुए नजर आए हैं। तो आज के लिए दोस्तों बस इतना ही, और आगे के किसी बुलेटिन में फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए DB live. नमस्कार।